Hello and welcome back. तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप अपने बालों को घना, रेशमी, मुलायम, लंबा करने के लिए सबसे बढ़िया तरीका जानना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए है। एलोवेरा you लगाना हमें सर दर्द लगता है, चिपचिपा सा होता है बालों के लिए। हम सोचते बहुत है सही होता है हमारे बालों के लिए, हमारे स्क्रीन के लिए हमें लगाना चाहिए, लेकिन इस तरीके से चिपचिपा जब होता है हमें लगाने का मन ही नहीं करता। तो आज मैं इसका तेल बनाने वाली हूँ। अगर आपके पास इसका तेल बन के रखा हुआ है तो बस आप इसे लगाइए, स्किन को लगाइए, चाहे बालों को लगाइए, आपकी सारी परेशानियों को दूर करेगा और यह बालों को कंडीशनर करेगा। यह आपके बालों के लिए बहुत ही बेस्ट होता है। इसमें ऐसे पोषक होते हैं जो आपके बालों को हाइड्रेट रखते हैं। तो एलोवेरा को हम तोड़ लेते हैं। आप नेचुरल एलोवेरा से इसको बनाइएगा। तीन से चार एलोवेरा की लीफ को काट लीजिए। एलोवेरा में भी बहुत सारी क्वालिटी होती है, आप कोशिश कीजिए अगर कभी आपको मिल जाए तो उसमें छोटे छोटे सफ़ेद जो निशान होते हैं उसको निकाल देना चाहिए। इसे धो लीजिए, इसके बाद इसे पोंछ लीजिए। बाजार में तो हर एक चीज़ मिल जाती है, पर जब हम घर में बनाते हैं तो बिना केमिकल के बनाते हैं, बिना प्रिजर्वेटिव के बनाते हैं, बहुत ही अच्छी चीज़ बन जाती है, बिल्कुल केमिकल फ्री। हमें बड़ा आलस आता है फेस पर लगाना, हाथों में लगाना, बालों में लगाना, इसलिए जो ये तेल बन जाएगा तो आपको बहुत ही आसानी हो जाएगी। इसे लगाने में पैरों की एड़ियों में लगाइए, बहुत ही फायदे वाली चीज़ है। इसके अंदर के पार्ट को निकाल लेना है। अब इसे ग्राइंड कर कर लेना है। ग्राइंड करने से फ़ायदा ये होगा हमारा तेल ये बहुत ही अच्छे से बनेगा। इसको ग्राइंड कर लीजिए। नारियल के तेल के लिए तो आप सभी जानते हैं कि इसकी क्या कहना है। ये हमेशा से बहुत ही पुरानी चीज़ है जिसे हमारे बड़े बुजुर्ग सभी लोग से इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से उनकी स्किन, उसके बाल काले रहते हैं। तो आपको नारियल तेल का इस्तेमाल करना है और आपको इसमें एक टेबल स्पून के आसपास काली मिर्च डालना है। अब आप कहेंगे एलोवेरा तेल में काली मिर्च का क्या काम है? काली मिर्च का बहुत बड़ा रोल है। बालों में अगर थोड़ी फंगस या रूसी हो जाती है, ये काली मिर्च का जो इसमें डालेंगे ना तेल में, तो काली मिर्च आपको बहुत फ़ायदा करेगी, फंगस बिल्कुल नहीं होने देगी, इस तेल को ख़राब नहीं होने देगी। दो सौ ग्राम करीब ये नारियल का तेल डाल देना है इसमें। एलोवेरा जो हमने पूरा ग्राइंड किया है वह भी डाल देना है। याद रहे बिल्कुल धीमी आंच में हमें पकाना है, बिल्कुल भी हमें फ्लेम को बढ़ाना नहीं है। लोहे की कढ़ाई लेंगे तो बहुत ही बेस्ट है, नहीं तो किसी भी कढ़ाई में आप इसे बना सकते हैं। जिस तरीके से ये देखिए धीमी धीमी यह पक रहा है।
धीरे धीरे पकेगा यह एलोवेरा का जो भी मॉइस्चर है, जो गीलापन है, सबको ये सोख लेगा नारियल का तेल। ये बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हो जाएगा। आप यकीन मानिए, आपको इतना पसंद आएगा कि आपका एक खत्म होगा, आप बार बार दूसरा बनाएंगे। ये धीमी धीमी खुशबू वाला एलोवेरा तेल तो लाजवाब बनेगा। इसे भी आप बनाकर लगाए, अपने बालों को लंबा, घना और रेशमी बनाइए। जो हेयर फॉल के लिए यह बहुत ही बढ़िया तेल है, आपको फायदा देगा। जब ये बहुत अच्छे से पक जाए तो गैस बंद देना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। अब इसे ठंडा करना है। एक से डेढ़ घंटा के बाद तेल बिल्कुल ठंडा हो जाएगा। अब इसे छान लेना है। पतले से कपड़े में भी छान सकते हैं और नहीं तो छलनी में भी छान सकते हैं। आपको कम से कम दो बार छानना होगा और कपड़े में छानना होगा तो एक ही बार में छान सकते हैं। ये देखिए कितना नेचुरल एलोवेरा तेल बनकर तैयार हुआ है। कोई केमिकल नहीं है, कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है, नेचुरल सही तेल बनकर तैयार हुआ है, जो हमारे बालों के लिए, स्क्रीन के लिए बेस्ट है। और एक चौड़े मुंह के जार में रख लेना है। तो इस तरीके से हमारा तेल बनकर तैयार हुआ है। अब इस तेल का फ़ायदा मैं आपको बताती हूँ। ये सिर्फ बालों के लिए नहीं बताऊंगी, ये हमारे हाथों को मुलायम रखेगा, पैरों को मुलायम रखेगा। पैरों की एड़ियों में लगाए, आप हाथों में लगाए, आप जहाँ भी आपको रूखापन, ड्राइनेस लग रहा है तो यह एलोवेरा तेल आप वहाँ भी लगा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा है। सिर्फ बालों के लिए, हमारी स्क्रीन के लिए इस्तेमाल कीजिए। और आपको ये एलोवेरा का तेल कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और हमने जैसे आपको बताया है वैसे ही बनाइए, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इससे आपके बालों से जुड़ी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। एक बार ज़रूर ट्राई करें। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।